यह देख सकते हो कितनी ज्यादा प्यारी लग रही है और इस तरीके की चीजे भी आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलने वाली हैं साथ मैं इनके प्राइजेज भी बताएंगे हेलो एबरीवन कैसे हैं आप लोग मैं आपका अपना सागर सिंग गुलबान आज आप लोग को ले कर आचका हूँ सूरत कुल मेला ग्राउंड जहां पर स्टार्टिंग हो चुकिया दिपावली उस्व की यह दिपावली उस्व दो नॉम्बर से दस नॉम्बर तक चलने वाल है काफी सुंदर यह दिपावली उस्व लगा हुआ है यहां पर आप लोगो देड़ सारे जूलो के साथ साथ शौपिंग से लेटेट काफी सारी चीज़े देखने को मिलने वाली है दिवाली डेकोरिस्टेट अगर आप लोग कोई चीज फाइंड आउट कर रहे हैं तो य यह वीडी Fernando को लोग खास होने वाले क्योंकि यह यहWestali लेकर ईंट को देखने को 31 कि मिलने वाले है यहां की डेकोरिस्ट कटेबर सकते हैं और और क्या-क्या चीज बोग यहां पर देख पाएंगे तो सारी चीज़े आप लोग को इस वीडियो के निन्दर बताने वाले शुरू करते हैं इस वीडियो को और complete मेले को cover करते हैं तो चलते हैं सीधा मेले के अंदर हमने आप लोग देख सकते हैं सूरज कुंट ground का gate number 1 से हम लोगों ने entry लिये अभी और इसी gate से आप लोगों की entry होने वाली है सामने आप लोगों को लिखा हुआ मिल जाएगा दिवाली उस्साओ बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है दिवाली उस्साओ टिकट बूस से आप लोगो टिकट लेनी होगी जो की 30 पीस पर परसन की आप लोगो पढ़ने वाली है साथ में पार्किंग की फैसिलिटीचिस यहाँ पर बिल्कुल फ्री आप कोस्ट रहने वाली है यहाँ पर पार्किंग के लिए बहुत बड़ा अ depuis कोस्ट पार्किंग कर सकते हैं तो सामने आप लोग देख पाएंगे entry gate वगरा ready हो चुका है और यहीं से ही आप लोग के entry होने वाली है, यहाँ पर ticket booth है, ticket booth से ही आप लोग को ticket लेनी होगी, जोकि 30 रुपीस की आप लोग को पढ़ने वाली है, ticket लेने के बाद सीधा entry कर लेना इस दिपावली उस्तव के अं कि क्या कुछ यहाँ पर organize किया गया है और क्या कुछ आप लोग के अंदर देखने को मिलने वाला है, checking point पर आप लोग को काभी सारी पुलिस वगरा देखने को मिल जाएंगी, तो क्या क्या चीज अंदर ले जाना allowed है, यह भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, तो चलते गण मेला ग्राउंड परिदाबाद के अंदर होने वाला है, और इविनिंग में साड़े-पांच बे यहाँ पर कल्चर मेला भी देखने को मिलने वाला है, तो पूरी डिटेल आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, साथ में आप लोग सामने देख सकते हैं, च और अंदर पूरा कंप्लीट कवर करने वाले, इस साइड में आप लोग देखेंगे, तो कलरफुल आप लोग को कंप्लीट पूरा सजा हुआ दिख जाएगा, और धीरे-धीरे कंप्लीट यह मेला जो है, बहुत अच्छे से सज जाएगा, और इसके बाद में यहाँ पर आ यह इस तरह का गोटा पत्ती के हैवी और लाइट सभी तरह की वराइटी मिलेगी, बहुत इक बसूरत हाथ का सुच्छा गोटे का काम है यह, और प्योर शिफान पर बना हुआ पीस है, और यह एक्स्लूजिवली आपको मिलने वाले हैं, आज सूरज खुन के मेले में, सिंपल में भी इस तरह के सिंपल पीसिस भी मिलेंगे आपको और इस तरह के डिजाइनर पीसिस भी मिलेंगे, इसके लावा हम आपको देने वाले हैं प्योर सिल्क के सूर्स में आपको मिलने वाली है, इसके बाद धागे का काम की जो है एक्स्लूजिव वराइटी हाँ इस तरह की रेंज मैंने इसमें डिस्प्ले की है, यह फुल कारी का काम है, इस तरह के यह हमारी फुल कारी के सूर्स हैं, जो बहुत ही खुबसूरत महिलाएं पहनना पसंद करती हैं, लेडिस के लिए बहुत ही प्रिटी लगते हैं, पहने प्यूर महिश्वरी पर यह हाथ का काम है इस्तार्व की वाराइटी जो हाई हुई है इसके पाद हमने चिनौन के सूर्स है ये ने किए बहुत कुपसूरत सूर है ऐँ आपको very के और है बइस स्टार्ट है और मैं इस बाल जो लेके आई हूं सिरफ टेव रेंज लेकर आई हूं एक्सलूजिव लेकर आई हूं और आपको हम एक्सलूजिव चीजें जो हैं वह बारा सो से स्टार्ट करके दे रहे हैं जैसे ही आप लोग आगे निकल कर आएंगे तो यहां पर आप लोगो सिक्किम गेट देखने को मिल जाएगा तो काफी ज्यादा सुंदर यह गेट बना हुआ है साथ में यहां पर लिखाव हुआ है सिक्किम गेट 2002 तो इसी तरीके की इंपोर्मेशन भी आप लोगो लिखी है चल रही है और complete बनाया जा रहा है इस उस सब को इस सब के अंदर आप लोगो काफी सारी चीजे देखने को मिलने वाली है decorations related तो आप लोगो selfie points भी काफी सारी देखने को मिलने वाले साथ में अपर आप लोगो काफी सारी culture activities भी देखने को मिल जाएंगी यहाँ पर काफी सारी students बेटे हुएं और ये भी अपना कोई ना कोई project बना रहे है इस तरीके की चीज़े भी आप लोगो देखने को मिल जाएंगी साथ में यहाँ पर देख सकते हो आप लोग यहाँ पर डांस वगरा चल रहा है stage के उपर यह चीज़ भी आप लोग यहाँ पर देख पाओगे तो काफी ज़्यादा मज़िदार होने वाला है आप लोग अपने बच्छों के साथ में आओगे तो क्या भी यहादा मज़ा आने वाला है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो किस तरीकी की यहाँ पर activities चल रही है सामने आप लोग देख सकते हों यहां पर उससव के अंदर ही आप लोग गर देखने को मिल जाएगा जो हरयाना पर कल्चर है और आप लोग हरयाना पगडी भी यहां पर बंदवा सकते हैं तो कुछे स्तरीके की पगड़ी बाकिरण यहां पर रक्के हुई है इनों ने तो यह देख सकते हो यहां पर हरियाना का कल्चर दिखाए हुआ है किस तरीके का डेसी धेशा हता है तो राम्राम भाई तो इसी तरीका के कल्चर भी आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा यह पगड़ी वगएरा किस तरीके से आप बंदवाते हैं यह चार्जिस होते हैं चार्जिस होते हैं क्या चार्जिस होते हैं यहाँ पगड़ी बंदवा के फोटो वगएरा खिषवाओ पगडी बांद के पुरा मेला आपने हैं काफी सारी देखने को मिलने वाली है और अलग अलग आप लोग को शेहर से शेट से रिलेटेड आप लोगो गेट से यहां पर देखने को मिल जाएंगे साथ में इस साइड में ना काफी सारी रंगोलियां बनाई हुई है जो कि स्टूडेंट्स के थुरू बनाई हुई है और काफी जदा सुन्दर नजर आ रही है रंगोलियां और सामने एक सेलफी पॉइंट भी बनाया हुआ है तो इस तरीके की रंगोली भी आप लोगो देखने को मिलेंगी छोटे छोटे बच्चों के पैर बनाये हुए है और यहाँ पर दिया बगरा बनाया हुआ है तो इस तरीके की रंगोली भी देखने को मिल जाएंगी साथ में उस साइड में चलते हैं काफी सारी शॉप्स बगेरा जो है वो रैडी हो चुकी है और तयार हो चुकी है तो उनमें आप लोगों को दिखाते हैं कि क्या क्या चीज़ें आपर मिल पाएंगी अब आप लोगो दिवाली से रिलिटेट काफी सारी चीजे देखने को मिल जाएंगी एक सेल्फी पॉइंट टाइफ से ये बनाया हुआ है देख सकते हो थर्मा कोल से कंप्लीट ये डिजाइन बनाया हुआ है एक दिये की शेप दी गई है साथ में यहां पर कोने में आप लोगो चोटे-चोटे से मटके रखे हुएं और उसके अंदर में फूल डाले हुएं काफी ज़्यादा सुन्दर लग रहा है बागी आप लोगो इसी तरीके के सेल्फी पॉइंट काफी सारे देखने को मिल जाएंगे साथ में आप लोगो सामने भी देखेंगे तो यहां पर भी आप लोगो एक बड़िया था सेल्फी पॉइंट देखने को मिल जाएगा ऐसे लग रहा है कि दिये में से लोग नहीं निकलती और आग जलरी होती है उस तरीके की चीजे भी आप लोगो यहां पर देखने को मिलने वाली है काफी ज़्यादा खुबसूर्ती से और प्यार से इसको बनाया गया है क्योंकि आप लोगो पता है कि दिवाली उस सवे तो दिवाली से रिलेटेट चीजे आप लोगो काफी सारी देखने को मिलने वाली है और सामने आप लोग देख पाएंगे complete जो पेड है ना उसको भी complete तरीके से सजाया हुआ है तो ये भी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है सामने आप लोग देख सकते हैं क्रिष्णा पिकल्स तो इस तरीके के शॉल्स भी आप लोग यहाँ पर देखने को मिलने वाले काफी बड़ा मेला लगा हुआ है भाई मजा आने वाला यहाँ पर आने के बाद में हम तो काफी ज़्यादा उसुक है इस मेले को देखकर और आप लोग भी यहाँ पर आएंगे तो काफी ज़्यादा इंजॉय करेंगे उपर की साइड में देखेंगे भाई उपर की साइड में देखो कितनी ज़्यादा प्यारी colorful decoration आप लोगों को देखने को मिलने वाली है और इसी तरीके की decoration आप लोगो complete मिदान के अंदर देखने को मिलने वाली है दिवाली उस्व की बात करें तो अगर माता लक्षमी की और गनेश जी की बात ना करें तो भिया थोड़ा सा दूरा सा लगता है सामने आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे गनेश जी की और माता लक्षमी जी की काफी सारी मूर्थियां देखने को मिल जाती है और यह पूरी के पूरी तो तामबे से बनी हुई है नहीं ब्राश है ब्राश से बनी हुई है और काफी ज्यादा सुंदर यह बनाई गई है और काफी ज्यादा वेट है इनके अंदर में यह देख सकते हो कितनी ज्यादा प्यारी लग रही है और इस तरीके की चीजे भी आप डीपावली में गनेज बहते हैं लोग के लेगा इंदतें लिए खीर स्रस्ःति पर होते मार पास यह ठाऊ है तोटल जो है आपने ब्राद से बने हुई चीज़ें यहां पर लगाई हुई है और सारी की सारी पूजा के अंदर काम आती है यह जैसे कि हम लोग बात करें इस गड़ेश जी की तो यह गड़ेश जी हमें कितने के पढ़ने वाले यह पचीस हजार रुपे के पढ़ने वाले अछल्ट आया हमारे बास तो शारेश चाहिए सय स्सार्तिंग है यह ब्राषकी बाऊने साथ सब्साइब यह सब्सक्राइब है इससे सब्सक्राइब है ऐसाँ कर निया कम वाला लिल हम आरपस यह कर दब गड़नाे जीन में यह द्गा दोस और अर यह तीन सोर वेगा इसि यह 500 रुबेगा है यह वाला इस सेम सेम है सेम है काभी सारे लोग ड्राइफ रूट्स वगेरा भी गिफ्ट करते हैं और अपने घर के लिए भी ले सकते हैं यहां से तो आप लोग को ड्राइफ रूट्स की भी काभी सारी व्राइटेस देखने को मिल जाएगी सामने आप लो लोग इस मेले के अंदर आएंगे तो इस तरीकी की विराइटी भी आप लोग को देखने को मिलने वाली है साथ में इस साइट में स्टेज बनाया हुआ है काफी बड़ा सा स्टेज है जहां पर शाम को साड़े-पांच भी कल्शिर्ण प्रोग्राम चलने वाला है तो वह भ यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर आप लोग को देख सकते हैं यहां पर आप लोग को दोसा काने को मिल जाएगा टिक्की मिल जाएगी मंचूरियंस चाओमिन वगरा काफी सारी चीज़े आप लोग को खाने पीने की मिल जाती है और इस साइट में भी आप लोग तो इस तरीकी चीज़े आप लोग यहां पर ले सकते हैं, साथ में आप लोग इस साइड में देख पाएंगे, तो यहां पर भी काभी सारे फूड कोड्स लगाए हुएं, अलग अलग तरीके के रेट्स बगरा भी लिखे हुएं, यहां पर आप लोग आइस क्रीम्स बगरा आप लोग खा भी सकते हैं, तो देखने का मतलब यही होता है कि देखने के बाद यह आप लोग खरीदोगे, उसके बाद खा सकोगे, साथ में आप लोग इस साइड में जाएंगे, तो इस साइड भी काभी सारे फूड स्टॉल मिल जाएंगे, आप लोग को चाय वगेरा, ह अलग-अलग शेट के चीजे देखने को मिलेंगी साथ में यह देख सकते हो आप लोग यहाँ भी म्यूजिक चल रहा है और साथ में आप लोग सामने देख पाएंगे उधर भी कभी जादा म्यूजिक वगरा चल रहा है वहां लेकर चलते हैं आप लोगो यहाँ भी पगड़ पर देखने के बाद मैं कैसी दुकान पर आ गया हूं जहां पर आप लोगो के हिसाब से समान मिल रहा है जहां पर इंपोर्टेट डाइरी आप लोगो 200 पर केजी मिल जाएगी तो क्वालिटी दिखाते हैं आप लोगो डाइरी की तो इस तरीके की डाइरी होने वाली है 200 पर केजी होने वाली है इस तरीके की डाइरी है और यहां पर आप लोगो फ्लोर मैट्स मिल जाएंगे 100 विल्स पर इच मिल जाएगा यह देखो बाई यहां पर आप लोगो 100 रुबिस का मिलने वाला है यह वाला मैट और साथ में यहां पर travel bag शाथ सोर्वे kg इस तरीके के travel bag है यह साथ सोर्वे kg मिल रहा है आपको यहां पर यह देखो यह लिखा हुआ है और वहाँ पे आप लोगोग जैकेटस ब गयरा भी लिखी हुई है 700 labor car kg मिल रही है और जैकेटस फब गयरा देखते है की तरीकी मिल जाएंगे आपड 416 जैके वी बागी बहुत सरी चाहएंगा के दिलाएंगी बागी, इस मेले के अंदर आप लोगो मिलने वाली हैं शिपषा आप लोगो को 200 रुवे पर एक मिलेगा, देख सकते हो इस तरीका सिपषा होने वाला है यह दो सुर्वे का सिपर है बागी बढ़िया है सब कुछ आप लोगो प्लाशिक से रलेटेट काभी सारी चीजे मिल जाएंगी जैसे कि टिफिन बॉक्स पर वगरा काभी सारी चीजे मिल जाती हैं वो भी आप लोगो 30% आफ मिलने वाली हैं यहां पर आप लोगो पिकल्स व काफीसवा चीजें जितों चीजें सब्स्केशी से नजों मिल जाएंगी हैं यहां पर आप लोगो दिवाली डेकोरेशन से लिटेटstoff його हैं साथ में को पर रेड मेंशन किया हुआं 505 उसुपे बागी देख सकते हो काफीसे चीजें तो की इस वाली टेकोरेशन से ब्तेमरा अगर आप लोग शॉपिंग करना चाहते हैं तो उस तरीकी शॉपिंग भी आप लोग यहां पर कर पाएंगे साथ में यह चीज मेरे को काफी ज़्यादा बढ़िया लग रही है अगर आप लोग घर के डाइनिंग टेबल पे रखते हैं या फिर हॉल के अंदर रखते हैं तो काफी ज़्यादा प्यारा लगने वाला ही है इस तरीकी चीजे देखने को मिल जाएंगी बागी देख सकते हो यह लटकाने वाली डेकोरेशन भी आप लोग देखने को मिल जाएंगी इसाई तरीके की काफी सारी दुपाने लगी है देखो लोग एकोरेशन से रेरिटेट काफी सारी चीजे ज्योंके आप लोग एकलिए एक्ष्टोड आप कर पाऊंगे देख पाऊंगे दीए से रेटेट है तो सुबला भी आप लोगो मिलने वाला है हैं बहुत सारी चीजे देखने को मिलने वाली हैं हमारा ये टोटली हैंड क्राफ्टेड वर्क है और हम लोग एक्षली में डिजाइनिंग के लाइन के हैं और हम लोग उन्हें कुदी स्टार्ट अप करें सिक्समन बैक की स्टार्ट करें इस आफ फर्स लॉंच और जब हमें पता चला कि हर्याना कॉर्मिंट पहली बार अपना सुरेच को दिवाली मेला लगा रही है तो वी डिडिन्ट वांटेट टो मिस्ट अपर्चनिटी अट और अन दिस अपर्स एक्स्पीरेंस वोप इस इस गया चीजे आप लेकर आएं सारा डेकोरेशन का है दो प्रोड़क यह कुछ कोस्टर जिनमें मंत्रा स्पेस्ट करें हैं इसी से रिलेटेड हमने कुछ यह रिंग बना रखे हैं जो गर्स के लिए बहुत अट्राक्टिव होते हैं डूसरा मेरा ब्रैंड जो प्रोड़क्त है वो कोश्या से रिलेटेड आइं इस आपने पाउचे इस तरीके बच्चों के जो पूरे खेलने के लिए यूज करें आ सकते हैं बिल्कुल और इसी तरीके से पूरा फ्लोरल रेंज भी अभी छोटे प्रोडक्ट्स यह से यह पॉट्स के साथ हैं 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 हमारे यह इस तरीके के तो कोशिश करिए अपनी तरफ से काफी प्रोड़क्त आइस जव्लप करने में तो देखें एक तो ना बहुती ट्रीशनल आट है क्रोशिया जो है बहुती ट्रीशनल आट है पूरे वर्ल्ड में और बहुत इनूवेटिव आट है ना सिफ स्वेटर्स और ड्रेसे बनाए जा सकते हैं हम सारे डेकुरेशन के आइटम्स और यह हमारे जो भी डेकॉरेशन है जैसे लीफ है इसके ऊपर लगाके हम सेल कर सकते हैं पर्पस हमारा यह है कि इसको दिया को लिट कर दें कि यह इंडूजियली इसमें हम ओयल वगड़ा कुछ नहीं भरते हैं रेजन में इसमें अलग से टीलाइट कांडल होड़ देगा यह हमारा स्टॉल है फॉरन कोट जो होता है उसमें एफसी 11 है और जो कल्चिरल प्रोग्राम हो रहा है उसके ठीक ओपोजिट है यह गेट नंबर फो से अप्रोचबल है सचकुन मेले के अंदर आप लोग इस तरीके की चीज़े भी देख पाएंगे कंप्रीट देख सकते हो मार्बल से बने हुए आप लोग चीज़े देखने को मिलेगी जो कि आपके घरों के डेकोरेशन में काम आने वाली है देख सकते हो किस तरीके लॉइन बने हुए है दो जादा प्यारा लग रहा है और इसी तरीकी की चीज़े देखने को मिलेंगी साथ में आप लोगो गाय माता भी देखने को मिल जाएगी यह भी आप लोग यहां से आगे खरीज सकते हैं दिवाली पूजन में रखना चाहते हैं तो आप लोगो इस तरीकी की चीज़े देखने पोट्स है और फ्लावर पोट्स की भी रेंज है इनके उपर में काफी अच्छे से इन्हों ने श्टॉन वगएरा लगा हुए है और कल्रिंग वगएरा करी हुई है तो काफी ज़्यादा प्यारी लग रही है साथ में उस साइड में भी काफी सारे आप लोगो लेंप्स वग की तार दी गई है लाइट जलेगी तो काफी ज़्यादा प्यारा लगेगा साथ में अलग-अलग तरीकी की चीज़ है जैसे कि आप लोग यह जूला देख सकते हो जिसमें कृष्ण जी को रख सकते हो आप लोग इस तरीके के मंद्रों वगिरा में यूज होते हैं तो यह चीज भी आप लोग देखने को मिलें कि कंप्लीट जो है मार्बल से बना हुआ है तो काफी एदा युनीक लगता है और साथ में यह ऐलिफेंट्स है आप लोग देख पाएंगे यह चीज भी आप लोग यहां पर मिलने वाली है साथ में छोटी से लेकर बड़ी चीज हर च वाले च्छतिसगर गेट के जश्ट बाहर में आप लोगो को यह श्टॉल देखने को मिलेगा और यहां से आप लोग तरह तरह की चीज़े ले भी सकते हैं और देख भी सकते हैं काफी प्यारा श्टॉल लगा हुआ है तो यहां से आप लोग शॉपिंग करना बिल्कुल ना खाने भीने की डेर सारी चीज़े आप लोगो देखने को मिल जाएंगी तो काफी सारी चीज़े आप लोग यहां पर एक्स्प्लोर कर पाएंगे अगर आप लोग यहां पर आते हो 30 रुपीस का टिकेट बाई वर्थ इट है क्योंकि इतने सारे म्यूजिक दांस वगेरा का अगर आप लोग कुछ खरीदते नहीं भी हो ना और ऐसी घूमने आते हो तो भी आप लोगो काभी मज़ा आने वाला है तो चलते हैं मिलते हैं आप लोगो नेक्ट वीडियो पे टिल देन बाबाई टिकरना इस दे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो अभी हमें बूस्ट् कि आप लोग ऐसी बड़ी आप लिए वीडियो तो आप लोगे लाद हैं मिलते हैं आप लोगो नेक्ट वीडियों फिल देन बाबाई टिकरना इस दे लिए